हेलो फ्रेंड्स रेकॉन की सीरीज लर्न फ्रॉम कोश्चन में आप सभी का स्वागत है दोस्तो आज हम सीखेंगे लेटरल अर्थ प्रेशर का टेंशन क्रेक का कॉंसेट बहुत ही अच्छा और यूनिक कोश्चन है तो आईए पहले कोश्चन समझते हैं उसके बाद आगे की बात करेंगे टू मार्क्स का कोश्चन है 2018 की मौर्निंग शिफ्ट में पूछा गया था क्या है कोश्चन देखिए तो पीछे जो सॉइल है वो सैचुरेटेड क्ले है मतलब फाइज हो है वो जीरो होगा दा सैचुरेटेड यूनिट वेट एन अंड्रेंड कोहिजन अफ दा बैक्फिल आर गिवन है आपको 17.2 इसकी देंसिटी हो गई और C की वेल्यू 20 के पिये दे रखिए The difference in the active lateral force on the wall in kN per meter length of wall up to 2 decimal place before and after the occurrence of tension crack is तो आप से पूछा गया है tension crack के बारे में काफी common है soil के अंदर काफी बार दो conditions को ही compare करना होता है gate जैसे exam में सीधा question नहीं पूछते जादा तर दो condition पूछके दौनों का test examiner ले ले लेता है वो ही चीज उन्होंने यहाँ पे भी की है तो दोस्तो मेरी एडवाइज रहेगी पहले वीडियो पॉज करिए और कोशिश करिए कि क्या आप सॉल करके 46.6 अगर आपका आंसर 46.6 आ रहा है तब भी मैं कहूंगा दोस्तो आप वीडियो पूरा देखिएगा क्योंकि एक बहुत ही important चीज इस question में छुपी हुई थी क्या आप उस चीज को देख पाए क्या देख पाते हैं अगर आपने वैसे ही calculation की है जैसे मैं कर रहा हूँ then it means your preparation is going in perfectly right direction अगर आपने lengthy calculation कर डाली है इसका मतलब आप अभी भी कुछ चीज छोड़ दे रहे हैं तो question को देख के थोड़ा सा coolly अगर आप solve करते हैं तो आप बहुत सारी calculation का time बचा सकते हैं ये इस question में एक दूसरी चीज है जो सीखने लाया के एक छोटे topic को समझाने से लेके पूरा gate और engineering services के objective की तैयारी online करवाता है अगर आपको कोई भी doubt है रैकान के वीडियो आप घर बैठे कैसे लेके तैयारी कर सकते हैं तो नीचे दिये गए whatsapp number पे message करिए या फिर हमारी website www.rcaonline.in पे जरूर visit करिए चलिए अब आईए देखते हैं कि इस question का solution कैसे होगा तो solution के लिए आपको क्या करना है एक 7 meter की wall खड़ी कर देनी है so this is my 7 meter wall एक चीज इस question में छुपी हुई है दोस्तों जो understood सी है कि Rankine की theory use करिए और examiner ने कहीं पे भी ये बात लिखी नहीं है but the easiest way to solve this question is using the Rankine principle तो हम लोग Rankine का ही principle यहां use करें student के लिए अच्छा रहता अगर examiner लिख देता कि Rankine की theory यूज कर लिए benefit of doubt दे देते हैं examiner को तो देखिए दोस्तों क्या हो रहा है यहां पे tension crack की बात हो रही है तो जब भी backfill में clay होगा दोस्तों तो formula क्या होगा active pressure का वो मैं आपको बता देता हूँ simple है sigma a is equal to gamma h into ka minus 2c root of ka अब यहां पे ka की value बहुत simple 1 हो जाएगी आपको याद रखना चाहिए clay के लिए ka 1 होता है क्योंकि ka का formula होता है 1 minus sin phi over 1 plus sin phi clay है तो phi 0 हो जाएगा sin phi की value 0 हो गई so you will get 1 तो यह और यह तो कोई मतलब का नहीं है तो आपके active pressure का formula बन गया gamma z minus 2c अब अगर आप देखें तो when height is 0 तो tension develop हो जाएगा negative sign shows tension so what you get minus 2 into 20 which is 40 तो आपके minus 40 का एक tension आया उसके बाद linear distribution होगा जैसा आपको दिख रहा है और value कुछ इस तरीके से बढ़ जाएगी ओके so this is my case 1 इसमें मैं value लिख देता हूँ this is minus 40 यह negative है और नीचे में positive है यानि की compression है case 2 में क्या है दोस्तों case 2 बोला गया है जब tension crack develop हो गया है देखें दोस्तों जब tension crack develop हो जाएगा तो किस तरह का pressure distribution बनेगा तब इस तरह का pressure distribution बनेगा उपर में tension crack develop होने से soil जो है वो wall को छोड़ चुकी होगी तो आपका case 2 का diagram इस तरह का है positive का अब इस depth की बात कर लेते हैं कि यह depth किती होगी तो यह 0 कब होगा अगर मैं इस equation में इसको 0 पुट कर दूँ तो what I will get I will get h is equal to 2c by gamma यानि कि 2 multiplied by 20 divided by gamma की value यहाँ पे देखे 17.2 दे रखी है so I put 17.2 and I get this value as 2.33 यानि कि यह value हो गई 2.33 अब यहाँ पे question खतम हो जाता है दोस्तों अगर आप patience और coolly question कर रहे हैं तो क्यूं क्यूंकि आप से क्या पूछा है आप से पूछा है difference in the active lateral pressure तो इन दौनों का difference क्या है इसका area okay तो इसका area किता हो गया उपर वाले part का it is half into minus 40 into 2.33 which is equal to 46.6 अब बहुत से student मैंने देखा है दोस्तों पहले यह पूरा area calculate करते हैं यानि कि यह area और यह area एक value निकालते हैं फिर यह वाला area भी calculate करते हैं फिर दौनों value को subtract करते हैं और answer लाते हैं 46.6 इतने time लगाने की आपको जरूरत ही नहीं थी आपको थोड़ा सा patiently और poorly अगर आप observe करते solution को तो आपको मिल जाता कि यह answer यहीं पे है यानि कि सिर्फ मुझे इतना area निकालना है और वो एक simple calculation से आजाता and the answer is 46.6 लेकिन यह answer में negative भी है ध्यान रखिएगा बहुत से student 46.6 करके आए और परिशान रहे कि सर माइनस का ध्यान नहीं दिया बट लग अच्छा था दोस्तों कि gate में दोनो answer accept किये यानि कि 46.6 जिनोंने positive लिखा उसको भी marks दे दिया और जिनोंने negative लिखा उनको भी marks दे दिया किते लोगों ने 46.6 positive answer लिखा था कमेंट सेक्षन में जरूर बताईए कि सर मैंने 46.6 लिखा चांस से right हो गया लेकिन exam में हो सकता है negative होके marks कट जाएं दोस्तों इसी तरह रैकॉन के videos आपको पूरी तरह से तयारी कराते हैं गेट और engineering services की जिससे आप examination hall में कोई गलती नहीं करें ज्यादा information के लिए मैं फिर बोलूंगा हमारे website visit करें या whatsapp number पे message डालें with that thank you very much keep enjoying your engineering and have lot of fun in your life thank you